तो बात कर लेते हैं झारखंड में मचे राजनीतिक बवाल की। तो झारखंड में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति विधेयक के प्रारूप को मंजूरी दे दी है। इसकी घोषणा के साथ ही सीएम हेमंत सोरेन विरोधियों के निशाने पर आ गए हैं। इसी कड़ी में झारखंड नवनिर्माण संगठन का निर्माण कर दिया गया है। ये जो संगठन है इस नीति का खुलकर विरोध करेगी। संगठन का नेतृत्व कर रहे कैलाश यादव ने बताया कि यदि सरकार अपनी नीति वापस नहीं लेती है तो वो झारखंड में अलग अवध राज्य का निर्माण करेंगे। उन्होंने कहा कि झारखंड में इस नीति की घोषणा पर चिंगारी जो है वो भड़क चुकी है, जो दूर तलक जाएगी। तो आपको बता दें कि पूरे मामले में पूर्व मुख्यमंत्री मधु कोड़ा ने दावा किया है कि राज्य की एक बड़ी आबादी अपने ही राज्य में रिफ्यूजी हो जाएगी। बीजेपी के गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे ने तो यह तक कह दिया कि राज्य के छह मंत्रियों के पास भी 1932 का खतियान नहीं है। तो जहां अब तक यह पूरा मामला उठ रहा था, जहां पर कई एक पार्टियां हैं जो कह रही थी एक बड़ा तबका है वो रिफ्यूजी अपने ही राज्य में बन जाएगी, इसी बीच एक नई खबर सामने आती है जहां पर ये जो नए नए नेता हैं, नए शख्स हैं, इनका सीधे तौर पर यह कहना है कि अब वो झारखंड में ही एक अलग राज्य का निर्माण करेंगे।
अगर 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति का इशू आएगा राज्य में तो निश्चित तौर पर हम लोग जो है कि एक नए राज्य का मांग करेंगे। एक नए राज्य का मांग करेंगे, इसलिए मांग करेंगे जब आप एक आदिवासी राज्य सिर्फ बनाना चाहते हैं, सत्तर परसेंट आबादियों को गैर झारखंडी कहना चाहते हैं, बाहरी कहना चाहते हैं, तो उस परिस्थिति में हमने बोला था कि अलग मगध राज्य का मांग होगा। एक नए निर्माण के लिए हम लोग जो है कि उलगुलान करें।